NGOs का जो मामला है ये ट्रस्ट है, लोग हम पे जो है तो एतबार करते हैं। सबसे पहले तो जो भी NGO अपने इलाके में काम कर रही है उसका वैसा नेचर ऑफ वर्क होना चाहिए, वैसे उसके मैनर्स और वैसा उसका डेडिकेशन होना चाहिए कि वो पूरे इलाके पर छा जाए। जिस वक्त हम इस एतबार को हमारे इलाके में हासिल कर लेंगे उस वक्त जो है तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे तमाम कामों को आसान कर देगा। हर NGO बनने का कुछ ना कुछ मकसद होता है और हम जो है तो हर चीज़ को हमने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना चाहिए। हमारी टीम ने जो है तो अकोला के अंदर काम शुरू की, फ्लाइंग कलर्स एजुकेशन फाउंडेशन, आप लोगों ने नाम सुना होगा। यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह रोटी बैंक भी चलती है, कपड़ा बैंक भी चलता है, एमडीसी जाकिर भाई से मुलाकात हुई, एमडीसी शुरू हुआ और एमआरसी भी जो है तो चलता है। कुछ चीज़ों के नाम यहाँ नहीं लिखे हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे काम यहाँ से चलते हैं। हम पहले इधर जो है तो फोकस करते हैं कि गवर्नमेंट के थ्रू लोगों को क्या क्या चीज़ों का बेनिफिट दिलवाया जाए। अपने जो ये यानी जो एजुकेटेड लोग नहीं है उनके लिए बात चल रही है ना, ये सलम इलाकों के अंदर उनको कैसे पता चलेगा? ये काम हमारा मेडिकल रिलीफ सेंटर करेगा, उनको बताएगा, उसका प्रचार करेगा, सोशल मीडिया में उसको वायरल करेगा रीजनल लैंग्वेज के ज़रिए और लोगों को वहाँ पर पहुँचाकर उसके अंदर बाकायदा इनरोलमेंट करवा के देगा। आप आपके शहर में एक अपील कीजिए, आप ये अपील कीजिए आपके शहर में कि जिन लोगों के वहाँ पर लोगों की डेथ हो जा रही है, किसी के वहाँ पर एयर बेड है, किसी का काम हो गया, ज़रूरत नहीं है, हमारे सेंटर पे लाके दे दो, व्हील चेयर है, हमारे सेंटर पे लाके दे दो। इसी तरीके से जो है तो आप अगर एक अपील कर दे और आपका मेडिकल रिलीफ सेंटर आपके शहर में चल जाए तो आपके पास फिर मेडिकल इक्विपमेंट्स भी आएंगे, इसमें बहुत लोगों की दुआएं मिलती है। इसलिए जो है तो हमको इस काम को कोई भी NGO, मैं वही बार बार बोल रहा हूँ कि ये मैं उन NGOs के लिए बात करना चाहता हूँ जो NGO अपने इलाके में जाके काम शुरू करना चाहती है। अस्सलाम वालेकुम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। महाराष्ट्र माइनॉरिटी NGO फोरम की जानिब से मुनक़िद की गई है third state level NGO conference अल्हम्दुलिल्लाह दो दिन से यहाँ पर चल रही है। मैं यहाँ के जितने ज़िम्मेदारान हैं जिन्होंने इसको अरेंज किया है और ख़ास तौर से हमारे MMNF के प्रेसिडेंट ज़ाकिर शिकलगर साहब, जिन्होंने एक मौका हम लोगों को फ़राहम किया कि हम लोग जो है आपस में एक दूसरे के एक्सपीरियंस शेयर कर सके, उनका भी जो है तो तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ।
इससे पहले कल्याण में भी ये बात हुई थी कि असल कॉन्फ्रेंस का जो मकसद है वो सिर्फ कॉन्फ्रेंस को अरेंज करना, ऑर्गेनाइज़ करना और ज़्यादा से ज़्यादा NGOs को उसके अंदर जोड़ना, उससे ज़्यादा जो मकसद है कॉन्फ्रेंस का वो ये है कि यहाँ पर आने वाली हर NGO इस नीयत के साथ यहाँ से जाए कि हमको अब यहाँ से जाकर जो कुछ भी हम काम कर रहे हैं उस काम को जो है तो बढ़ाना है, और जितने प्रोजेक्ट्स, जितने मिशंस यहाँ जो ऑर्गेनाइज्ड मिशंस है उसको भी हम लोगों को अपने अपने इलाकों में जाके करना है। मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे आई हुई NGOs जो है तो ऐसी नीयत मेरी गुफ्तगू से पहले अपने दिलों में इंशाल्लाह कर लेंगे, तो फिर ये न, मेरे नज़र में कॉन्फ्रेंस जो है तो कामयाब होगी। मेरा इस थोड़ा जहन मुंतशिर है, मेरे फैमिली में थोड़ा एक हमारे फुप्पी की तबीयत सीरियस है, आईसीयू में एडमिट है, मुझे निकलना भी पड़ेगा। आप उनकी, मेरे फुप्पी है, उनकी सेहत के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाए। तो बहरहाल चूँकि जिम्मेदारी दी गई थी और हम लोग सुबह से पहुंच गए थे यहाँ पर। आप लोग जानते हैं कि NGOs का जो मामला है, जैसे बात आई सुबह में कि ये ट्रस्ट है, यानी लोग हम पे जो है तो एतबार करते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी NGO अपने इलाके में काम कर रही है उसका वैसा नेचर ऑफ वर्क होना चाहिए, वैसे उसके मैनर्स और वैसा उसका डेडिकेशन होना चाहिए कि वो पूरे इलाके पर छा जाए। जब हम ये फैत हासिल कर लेंगे, मैं कुछ प्रैक्टिकल बातें आज आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, ये हमारे मिशन पर भी हम आएंगे, तो इंशाल्लाह हम लोगों को ये CSR और ये जो भी जितनी चीज़ें बताई गई है वो सब चीज़ें ज़रूरी है आगे जाकर। लेकिन जो न्यू NGOs यहाँ आई है, मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ, ग्राउंड लेवल पर थोड़ा आकर बात कर रहा हूँ। जिस वक्त हम इस एतबार को हमारे इलाके में हासिल कर लेंगे उस वक्त जो है तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारे तमाम कामों को आसान कर देगा। इसी का एक रोल मॉडल जो है हम लोगों ने प्रैक्टिकल अल्हम्दुलिल्लाह अकोला के अंदर अल्लाह ने हमारी टीम से करवाया है, हमने नहीं किया है। किसी की ताकत नहीं होती कि वो कुछ करे, जो कुछ करवाने वाली ज़ात जो है तो अल्लाह की है। पाँच साल पहले हम लोग जो है तो एक ऐसी ही एडवोकेट फैज़ साहब यहाँ बैठे थे, मैं उनके सामने एक प्रोजेक्ट दावत की नौइयत से हम लोग जुड़े थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ताल्लुक से हम लोगों ने एक ऐसे कंपटीशन अरेंज किया था, प्रेषित मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्वांसाठी, प्रॉफिट मोहम्मद फॉर ऑल। और बस ये एक, एक अनोखा प्रोग्राम जो है तो उसकी तफसील बताने के लिए अभी वक्त नहीं है। वहाँ हमारे अकोला में हुआ, ढाई हज़ार बरादरान वतन ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर मज़ामीन लिखे और उनका बड़ा फेलिसिटेशन प्रोग्राम हुआ। मैं बताने का मकसद ये है कि बस ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की जो है तो बरकत थी, अल्लाह ने हमारी टीम को इस काम के लिए जो है तो कबूल कर लिया।
हर NGO बनने का कुछ ना कुछ मकसद होता है और हम जो है तो हर चीज़ को हमने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना चाहिए। बहरहाल हमारी टीम ने जो है तो अकोला के अंदर काम शुरू की, फ्लाइंग कलर्स एजुकेशन फाउंडेशन, आप लोगों ने नाम सुना होगा। और हम लोगों ने पहले एजुकेशनल प्रोग्राम्स किए। सर जो है तो भले ही मतलब उम्र में मेरे से यहाँ छोटे नज़र आ रहे हो, लेकिन सर जो है मेरे उस्ताद है। सर ने ट्वेल्थ के अंदर जो है तो मुझे पढ़ाया है और ये मुखलिस उस्ताद, मुखलिस सरपरस्त लोगों की जब सरपरस्ती हमारी टीम को हासिल हुई तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़े लेवल पर इस वक्त हमारी फाउंडेशन से जो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, एक ही सेंटर से सात से आठ प्रोजेक्ट अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला चलवा रहा है। जिसमें से एक आपने सुना होगा, अभी सुबह में यहाँ पर बात आई कि रोटी बैंक, बहुत सारा काम हुआ रोटी बैंक का, उसकी तफसीलात बताने की ज़रूरत नहीं है। जो वेस्ट फूड होता है वो हम जो है तो हमारे रोटी बैंक पे कलेक्शन होता है। मैं एक्चुअल में ये मेडिकल रिलीफ सेंटर जो है मैं उसका थोड़ा सा सिनारियो बयान कर रहा हूँ कि ये कैसे शुरू हुआ और ये आप लोग भी अगर शुरू करना चाहते हैं तो इसके लिए कौन सी चीज़ों की ज़रूरत दरकार होगी, वहाँ से मैं बात शुरू कर रहा हूँ। तो रोटी बैंक शुरू हुआ, वेस्ट फूड जो है तो जो शादी मंगल कार्यालय खाना, शादी के अंदर जो है तो जो खाना बचता है, हमारी वैन है और वो वहाँ से खाना कलेक्ट करके लाती है और स्लम एरिया के अंदर और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स के अंदर वो खाना जो है तो तकसीम होता है। हम लोग खुद से भी खाना बनाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सेंटर से रोज़ से चार सौ पाँच सौ लोगों का खाना मुस्तहिकीन तक पहुँचाया जाता है। ये रोटी बैंक हो गया, पूरे अकोला में शोर शोर हो गया कि भाई रोटी बैंक शुरू है, यहाँ से जो है तो गरीब मरीज़ों को और यहाँ पे दूसरे भी स्लम एरिया के अंदर काम किया जाता है। क्या हुआ, जब लोगों को काम दिखता है तो लोग हमारी तरफ में मायल होते हैं। किसी ने कहा कि मैं चावल दे देता हूँ, किसी ने कहा कि हम तेल दे देते हैं। कहने मतलब यह है कि एक इसके उस चीज़ के लिए हम लोगों ने एक सेंटर डाला। फिर पोजीशन ये हो गई कि हम लोगों ने बोले कि जैसे रोटी बैंक शुरू है तो एक काम करो कि हम खाना ला रहे हैं, इससे कहते हैं लोगों की मदद लोगों से। No need of C S R, no need of any fund from community. उससे इनकार नहीं है, हमको वहाँ तक जाना है, लेकिन जो न्यू NGOs है जो काम करना चाहती है, लोगों की मदद लोगों से, खाना लोगों की तरफ से आ रहा है मुस्तहिकीन तक पहुंच रहा है, कपड़े लोगों की तरफ से आ रहे हैं मुस्तहिकीन तक पहुंच रहे हैं। अभी दरमियान में ये फिर इस तरह जो है तो हमारा सेंटर यहाँ पे जो है तो चलना अकोला में शुरू हुआ। देखिए ये हमारा सेंटर है अकोले का। यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह रोटी बैंक भी चलती है, कपड़ा बैंक भी चलता है, एमडीसी जाकिर भाई से मुलाकात हुई, एमडीसी शुरू हुआ और एमआरसी भी जो है तो चलता है। कुछ चीज़ों के नाम यहाँ नहीं लिखे हुए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे काम यहाँ से चलते हैं। तो ये हुआ कि लोगों की नज़र हमारे सेंटर की तरफ आई कि यहाँ पर कोई भी चीज़ ले जाकर दे दो, वो सही मुस्तहिकीन तक जो है तो पहुँच जाती है। यहाँ तक कि लोगों ने रमज़ान के महीने के अंदर हमको फ़ोन आया कि भाई एक चप्पल शॉप की जो है तो दुकान थी, चप्पल की दुकान थी। उन्होंने कहा कि ये तकरीबन साठ से सत्तर हज़ार का डेड स्टॉक है जिसके अंदर न्यू शूज़ और चप्पल्स है, ये भी आप आपके रोटी बैंक पे लेके चले जाओ। कुछ लोग आए, बोले हमारे पास में मेडिकल इक्विपमेंट्स है, बेड होते हैं, एयर बेड चार चार हज़ार रुपये के आते हैं, तो उसके बाद में जो है तो जो अपनी व्हील चेयर होती है, ये ऐसे बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि उन लोगों को इस बात का पता चल गया कि भाई यहाँ पर कोई भी चीज़ ले जाकर देने से वो वहाँ से सही लोगों तक पहुँच जाती है। तो ऐसी कई चीज़ें हैं, मेडिकल इक्विपमेंट्स है। अभी जो है तो तकरीबन सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये की नीट जे डबल ई की एक कैंडिडेट ने बुक्स ला के दे दिया। तो हम लोगों ने सोचा कि बुक बैंक भी शुरू कर देते हैं। जो बच्चे हैं जो नीट जे डबल ई से जो है तो फारिग हो रहे हैं, उनकी बुक्स कहाँ जाएगी, वो रद्दी में ना जाए, वो बुक्स जो है तो हमारे सेंटर पे आ जाए, हम फिर ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स तक उस बुक्स को पहुंचा देंगे। तो इसे कहते हैं लोगों की मदद लोगों से। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम काम जो है तो शुरू हुए। ये आप देख सकते हैं हॉस्पिटल्स के अंदर, कोविड के अंदर तो बहुत काम हुआ, उसकी तफसीलात के लिए मौका नहीं है। और ये हॉस्पिटल्स के अंदर ये डेली जो है तो हमारा खाना जो है तो यहाँ पे तकसीम होता है रोटी बैंक के ज़रिए से। ये कोविड वार्ड के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अभी भी खिदमत जारी है। बाकायदा डीन की परमिशन लेके सिविल हॉस्पिटल में पीपी किट पहनकर हमारे लोगों ने जो है तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे खिदमत अंजाम दी है। ये आप देख सकते हैं। तो फिर हम लोगों के जहन में ये बात आया कि रोटी बैंक शुरू हो गया, कपड़ा बैंक शुरू हो गया। फिर हमारे सामने लोगों की तरफ से तकाजे आए कि मेडिकल की जो एक्सपेंसेस है, चूँकि हमारी एनजीओ के अंदर डॉक्टर्स और टीचर्स लोग जुड़े हुए हैं, तो कहा कि मेडिकल के ताल्लुक से भी कुछ काम शुरू किया जाए। हम लोगों ने पहले उस पर वर्कआउट किया कि मेडिकल के अंदर सबसे ज़्यादा समस्या, मतलब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम किस जगह आ रहा है। एक लंबा चैप्टर है मेडिकल जो हेल्थ केयर मिशन जो बना है, मैंने बनाया हूँ, लेकिन अभी वही मैं बता रहा हूँ आपको कि सारी चीज़ें बताने के लिए वक्त नहीं है। तो मेडिकल रिलीफ सेंटर का जहन में बात इस तरह आई कि लोगों का जो एक्स्ट्रा पैसा खर्च होता है उसको हम हमारे सेंटर के ज़रिए से एक ऐसा पैनल बनाया जाए हमारे ही डॉक्टर्स का, कि जहाँ से लोगों को सही सही पेशेंट भी मुस्तहिक होना चाहिए और उन्होंने हमारी कम्युनिटी के डॉक्टर्स के पास में हम वहाँ से उनको रेफ़र करते हैं। अब ये हुआ कि जब हमने इसका सोशल मीडिया पे वायरल किया, सबसे पहले हमने हमारे इलाके के, हमारे शहर के muslim जो डॉक्टर्स हैं फिजिशियंस लेवल के, उनका एक पैनल बनाया। अल्लाह ताला ने हर किसी के दिल में बात रखी है, हमारे muslim डॉक्टर्स भी अल्हम्दुलिल्लाह उनके ओपीडी पे बैठकर खिदमत अंजाम देते हैं। बट हमने सोचा कि क्यों ना ये एक वेल ऑर्गेनाइज तरीके से हो। कोई भी चले जा रहा है, डॉक्टर साहब को बोल दे रहा है कि हम हमारे पास में पैसे नहीं है, हमको फ्री में एडमिट करो। तो ये सिस्टम जो है तो हमने एक उसका सिस्टम बनाया। अब पूरे अकोला शहर के डॉक्टर्स ने इसके अंदर हमको कोऑपरेट किया और हम लोगों ने फिर के डिज़र्विंग कैंडिडेट को ही हम उसका बेनिफिशियरी बनाएंगे।
जाहिर सी बात है, हर किसी को बनाएंगे तो फिर वो उन लोगों का भी प्रॉब्लम आएगा कि पेशेंट्स आ रहे हैं और आप फ्री में भेज रहे हैं, कोई ऐसा काम नहीं करता है। तो हम लोगों ने उसका सिस्टम बनाया, उसकी बाकायदा एक पूरी कंप्लीट पीपीटी है। वो सिस्टम के ज़रिए से अब हमारे सेंटर पे पेशेंट्स आने लगे। पेशेंट्स आने के बाद में जो है हम उनको एक रेफ़र लेटर देते हैं। ये रेफ़र लेटर जब हम देते हैं तो हमारे इम्पेनल्ड हॉस्पिटल्स जितने हैं, मेडिकल रिलीफ सेंटर से कई हॉस्पिटल्स को इम्पेनल्ड किया गया, जोड़ा गया। तो वो उसके अंदर रेडियोलॉजिस्ट भी है, उसके अंदर पैथोलॉजिस्ट भी है, उसके अंदर सर्जन, ऑर्थोपेडिक सर्जन, सारी जितनी फैकल्टीज आती है मेडिकल की, वो तमाम लोगों को हमने उससे हमारे सेंटर से उनको कनेक्ट किया। और उन लोगों को ये कहा हम लोगों ने कि हमारे पास से जो पेशेंट आता है उनको बहुत सारे लोग इस बात पर राज़ी हुए कि हम उनके लिए ओपीडी फ्री करेंगे, और बहुत से लोग इस बात पर राज़ी हुए कि जो आईपीडी होती है, पेशेंट को एडमिट करते हैं और हज़ारों रुपये का बिल हॉस्पिटल्स का बनता है, उसको हम जो है तो फिफ्टी परसेंट करेंगे जो पेशेंट मेडिकल रिलीफ सेंटर से आएगा। अब आप बोलेंगे ये काम तो कोई भी कर सकता चलते फिरते, तो ऐसा नहीं है। डॉक्टर्स जब हमारा सपोर्ट कर रहे हैं तो उनको भी नंबर ऑफ पेशेंट्स चाहिए। वो हमको पैसे कम कर रहे हैं हमारे पेशेंट के लिए, तो उनको नंबर ऑफ पेशेंट की तादाद कैसी मिलेगी? तो जाहिर सी बात है हमारे पास में दो ऑर्थोपेडिक सर्जन अटैच है। अब पेशेंट्स का फ्लो जो है तो बढ़ गया है, शहर में बात चल गई है कि मेडिकल रिलीफ सेंटर पे ज़रूरतमंद पेशेंट जाता है तो उसका ऑपरेट जो बीस हज़ार का होता है वो यहाँ से लेटर ले ले तो वो दस हज़ार में होता है। तो लोगों का हमारी तरफ से रुझान बढ़ा, नंबर ऑफ पेशेंट्स बढ़े, और डॉक्टर साहब जहाँ दस लोगों से उतने पैसे कमा लेते थे वो बीस लोगों से कमा रहे हैं। समझ में आई आपको बात? लेकिन पेशेंट्स का उसके अंदर सीधा सीधा फायदा हो रहा है। ये कौन सा पैसा है? शायद मैंने पूना में ये बात कही थी, कोई भी अपनी जेब से खर्च नहीं करता है। मैं मौजरत के साथ में, मुझे अच्छा भी नहीं लगता कहीं बोलना, ये एक कट प्रैक्टिस का सिस्टम है। कट प्रैक्टिस किसे कहते हैं? हॉस्पिटल्स में आप पेशेंट को रेफर करो, महीना ख़त्म होगा, आपके पास में एक लिफाफा आएगा, इसे कहते हैं कट प्रैक्टिस, जो कि इस्लाम में सीधा सीधा हराम है। जो कट प्रैक्टिस के ज़रिए से लोग हज़ारों रुपये कमाते हैं, उसी कट प्रैक्टिस को हमने ख़त्म करके लोगों का लाखों रुपये बचाया है, ये मेडिकल रिलीफ सेंटर्स। और उसको सिस्टमेटिक किया जाए, डॉक्टर से बात की जाए, समझाया जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो काम होता है। कोई अगर अपने शहर में शुरू करना चाहता है तो मुझसे कांटेक्ट करे, उसके लिए तफसीली गुफ्तगू उसके लिए जो है तो दरकार है। तो ये बात चल रही थी मेडिकल रिलीफ सेंटर की। अब ये मेडिकल रिलीफ सेंटर हमारा वहाँ शुरू हो चुका। हम वहाँ से दो काम करते हैं। एक तो ये कि जितनी गवर्नमेंट की स्कीम्स है, देखिए एन यू एच एम जो है, एन एच एम बोलते हैं, national health mission. National health mission के अंदर बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम्स जो है तो आई है। इसका अवेयरनेस इसका अवेयरनेस कैसे किया जाए तो वो भी मेडिकल रिलीफ सेंटर से होगा। हमने इस बात को सोशल मीडिया पे खूब वायरल कर दिया कि भाई कोई भी ज़रूरतमंद पेशेंट है, उसको अगर सरकारी स्कीम का लाभ उठाना है मेडिकल के अंदर या प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर लाभ उठाना है, अपने पैसे कम से कम खर्च हो, तो मेडिकल रिलीफ सेंटर से कांटेक्ट करे। तो सबसे पहले ये सरकारी स्कीम की बात आई। इसके अंदर बहुत सारी स्कीम्स है। ये जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती है उनको प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ उसके अंदर गवर्नमेंट की तरफ से आते हैं। हमारा एक इलाका है, सलम इलाका है, लोगों को अगर हम वहाँ पे सर्वे कर ले, मैंने एक सर्वे का फॉर्म भी बनाया हूँ, और अगर से सौ लोग भी ऐसे निकल जाते हैं जिनके वहाँ पे प्रेग्नेंट वुमेन्स है, सौ लोगों को अगर हम एक स्कीम का फ़ायदा दिलाते हैं तो छः लाख रुपया हमारा एक स्कीम के ऊपर कम्युनिटी का बचेगा। बट ये काम जो है तो वेल सिस्टमेटिक और ऑर्गेनाइज तरीके से होना चाहिए। ये तो एक है। कौन से ऐसे मकानात हैं जिनके अंदर ज़ीरो मतलब न्यू बॉर्न से लेके छः साल तक के बच्चे हैं, उन मकानात के अंदर बात उस बच्चे की वजह से आंगनवाड़ी से राशन आएगा। अब हम लोग राशन किट तकसीम कर रहे हैं, उस घर में तकसीम कर रहे हैं जो राशन किट गवर्नमेंट से ले सकता है। तो हम पहले इधर जो है तो फोकस करते हैं कि गवर्नमेंट के थ्रू लोगों को क्या क्या चीज़ों का बेनिफिट दिलवाया जाए। तो ये बहुत सारी जो है तो स्कीम है। ये देखिए आपको एक स्कीम दिख रही है, इसके अंदर home based new new born care. कभी आपने ऐसा सुना है कि पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिट हुआ और जाने के बाद में पेशेंट की मदर को पैसे भी मिल रहे हैं? पेशेंट एडमिट हुआ बट डिस्चार्ज जब हो रहा है वो तो उसको पैसे मिल रहे हैं। किसी ने सुना है क्या ये बात? मिलते हैं। ये जो एच बी एन सी की जो स्कीम है, जो बच्चे कुपोषण का, माल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाते हैं, उनके लिए गवर्नमेंट ने डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एन आर सी सेंटर्स, वो एन आर सी नहीं है, दूसरा एन आर सी है, न्यूट्रिशनल रिहेबिलिटेशन सेंटर कायम किया है। आशा जो होगी वो उसके लिए उसके घर का सर्वे करेगी और उसको जो है तो रेफर करेगी एनआरसी सेंटर पे। उस बच्चे को 14 डेज उस हॉस्पिटल में रखा जाएगा और 14 डेज रखने के बाद में उसका जो यानी जो माल न्यूट्रिशन का जो ट्रीटमेंट है वो भी होगा, उसका वेट बढ़ेगा, उसकी वजह से उसकी यानी बाकायदा मॉनिटरिंग होगी। और जब at the time of discharge आ, मेरे जहन से निकल रहा है, सब मिला के बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये होते हैं वो फोर्टीन डेज के, उसकी मदर को कैश वहीं पर दिया जाएगा। तो ये है H B N C schemes. इसके बाद में जो है तो आयुष्मान भारत का नाम आप लोगों ने सुना है, ज्योतिबाई फुले जो है। अब ये जो क्या है, ये, ये ऐसी स्कीम्स है। और दूसरी चीज़, ज्योतिबा फुले बोलो या फिर जो ये आयुष्मान भारत योजना बोलिए आप, अपने ही इलाके के अंदर बहुत सारे हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जहाँ पर लैक्स ऑफ रुपीस के पेशेंट्स के यानी जो है ये ट्रीटमेंट फ्री में होता है। अब इसके अंदर एक बात ये है, जैसे अब हमारा अकोला है तो वहाँ पर muslim लोग मराठी कम जानते हैं। पिछले दिनों एक हॉस्पिटल के अंदर एक महा आरोग्य शिविर लगा था, बट उसका पॉम्पलेट जो था वो मराठी में था। वहाँ पे पूरे ऑर्थोपेडिक्स ऑपरेशंस फ्री में थे, वहाँ पे एंजियोप्लास्टी जो डेढ़ डेढ़ लाख रुपए की होती है वो फ्री में थी, एंजियोग्राफी भी फ्री में थी, बहुत सारी चीज़ें वो फ्री में थी। अब मेडिकल रिलीफ सेंटर का यहाँ से क्या काम होगा? इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट करेंगे कि कहाँ पर क्या चल रहा है, आप उसको अपनी जो लैंग्वेज है, तो muslim लोग का इलाकाई लैंग्वेज है, जब मैंने उसी मैसेज को उर्दू और हिंदी में बना के वायरल किया तो आपको यकीन नहीं आएगा, दो दिन के अंदर 25 पेशेंट, जिसमें से 15 जो है तो एंजियोग्राफी के थे और 10 एंजियोप्लास्टी के थे, उस हॉस्पिटल में हमारे लेटर लेकर पहुंचे हैं। वो 26 दिन से वो पॉम्पलेट घूम रहा था, जब कोई नहीं पहुंचा। वहाँ के मुझे वो मैनेजर का फ़ोन आया, मैं उनके कांटेक्ट में था क्योंकि उनका हॉस्पिटल भी हमसे कनेक्ट है। बोले ये सर ये कैसे हो गया दो दिन के अंदर? तो वो बोला हमारे लोगों को हमारी लैंग्वेज समझ में आती है ना। किसी हॉस्पिटल में कोई शिविर चल रहा है, नॉन muslim हॉस्पिटल है, मराठी में उसकी तशहीर हो रही है, अपने जो ये यानी जो एजुकेटेड लोग नहीं है उनके लिए बात चल रही है ना, ये सलम इलाकों के अंदर उनको कैसे पता चलेगा? ये काम हमारा मेडिकल रिलीफ सेंटर करेगा, उनको बताएगा, उसका प्रचार करेगा, सोशल मीडिया में उसको वायरल करेगा रीजनल लैंग्वेज के जरिए, और लोगों को वहां पर पहुंचाकर उसके अंदर बाकायदा इनरोलमेंट करवा के देगा। ये भी काम बड़ा काम है। अब ये जो मैंने आपको बताया कि 25 केसेस हुए, इस सबकी जो है तो अमाउंट अगर आप गिन लेंगे तो 20 से 22 लाख रुपए की अमाउंट यही हो गई। ये छोटा सा काम मेडिकल रिलीफ सेंटर का, लेकिन कितना बड़ा अमाउंट जो है तो कम्युनिटी का सेव हुआ है। ये वो लोग हैं, अगर इनको ऐसा सेंटर कायम ना होता और अगर इनको कोई अपने लैंग्वेज में इनको ना बताता, इसकी अवेयरनेस अपने लोगों में ना लाता, तो ये लोग वो चीज़ से महरूम हो जाते। तो ऐसा इसी के साथ साथ जो है तो हमने जो ये तो गवर्नमेंट स्कीम्स का मामला हो गया है, हमने जो प्राइवेट डॉक्टर्स का जो पैनल बनाया है उसके अंदर हमारे पास से जैसे ही लेटर जाता है तो रेडियोलॉजिकल पैथोलॉजिकल टेस्ट हो या फिर जो भी इन्वेस्टिगेशन हो, और बहुत सारे फिटनेस होता है, ईसीजी होता है, बहुत सारी क्लासिफिकेशन है उसकी, उसके अंदर भी लैक्स ऑफ रुपीज़ लोगों के सेव होते हैं। असल में ये काम दो साल से चल रहा था, लेकिन जब मैंने ये फर्स्ट कॉन्फ्रेंस इसकी अटेंड किया और तकरीबन दस महीने पहले मुझे लगा कि यार इतना बड़ा काम चल रहा है लेकिन इसका जो है तो डाटा बनाया जाए, तो मैंने आज से आठ महीने पहले इसको रिकॉर्ड पर लाना शुरू किया। अभी तक ये सब ऑफ the record था। ये जो रिकॉर्ड दिख रहा है ये पिछले छः महीने का है और वो भी कम है क्योंकि कोविड था, उसमें कोविड के ही पेशेंट का काम हो रहा था, दूसरे पेशेंट्स का थोड़ा सा फ्लो कम था। तो हम लोगों ने जब इसका डाटा पिछले छः महीने में बनाया तो ये सक्सेस ऑफ एमआरसी मैंने इसको नाम दिया हूँ, फ्लाइंग कलर्स फाउंडेशन के ज़रिए जो चलता है, इससे तकरीबन छः महीने के अंदर तिहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का वो उम्मत का पैसा बचा है। अगर ये मेडिकल रिलीफ सेंटर का माध्यम इसके दरमियान में ना होता तो ये पैसा शायद ना बचा होता। तिहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार नब्बे रुपये, ये पूरा हम लोगों ने उसका बाकायदा वो बना लिए है। कौन सा पेशेंट आ रहा है, देखिए हमारा ये इस तरीके का रेफर लेटर है, ये रेफर लेटर है, पेशेंट डिजर्विंग ही जाएगा, अच्छे घर का आएगा और बोलेगा कि मुझे 75 परसेंट कंसेशन आप एमआरआई में करवा दो, हम बोलेंगे भाई हम माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि जो हॉस्पिटल अटैच है हमको उसका भी तो ख्याल रखना पड़ेगा। जो डॉक्टर्स हमारे लिए खिदमत अंजाम दे रहे हैं हमको उनको भी तो डिग्रेड नहीं करना पड़ेगा। हमको उनको ये बोलकर ही काउंसलिंग की गई कि सर आपके पास भी हम डिजर्विंग लोगों को ही भेजेंगे, हमारी पूरी टीम है, पेशेंट आता है उसकी तहकीक होती है और हमारे तरफ से भी जो हमको उनको करना है वो भी करते हैं और जो है तो दूसरी तरफ से भी उनको पूरा बाकायदा सॉर्ट आउट करके काम किया जाता है। तो इस तरीके ये हमारा एमआरसी का रेफर लेटर है। पेशेंट का इसके ये जहाँ भेजा जा रहा है पेशेंट उसका नाम आ जाता है इसके अंदर, detail referring patient details for MRI, two D echo, CT scan, अपने जो भी चीज़ है, ऑपरेशन है, जो भी उसके अंदर आप जो है तो डाल दो और पेशेंट का नाम आता है, सारी डिटेल्स आती है, नीचे हमारे कोऑर्डिनेटर की साइन आती है। तो जब ये रेफर लेटर जो है तो हमने किया है तो पिछले छः महीने के अंदर की जो रिपोर्ट है तेरह सौ बयालीस पेशेंट्स एमआरसी सेंटर से जो है तो मुस्तफ़ीज़ हुए, बेनिफिट उनको मिला, जिसके अंदर सिर्फ जो रेडियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल टेस्ट है उसके अंदर लोगों का जो पैसा सेव हुआ है वो हमारे सिर्फ उतना लेटर देने की वजह से वो सात लाख सैंतीस हज़ार चार सौ पचास रुपये हुआ है। इसी तरह हॉस्पिटल के जो चार्जेस है वो हमारा जो पैनल, ये नहीं, ये मैं सिर्फ जो है तो प्राइवेट की बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट का नहीं, गवर्नमेंट में एक रुपये नहीं लगता अपने को, ये प्राइवेट की बात है। प्राइवेट के अंदर सेंटर से जो पेशेंट गया है उसको पाँच लाख पैंतालीस हज़ार रुपये है, ऑपरेशन के अंदर ग्यारह लाख छियालीस हज़ार रुपये, फ्री मेडिसिन। हाँ, फिर ये हुआ कि अब मैंने जैसे आपको बात बताया कि ट्रस्ट होता है लोगों को, हमारे पास में एम आर आ गए, बोले सर ये ऐसा काम चल रहा है, अगर आप बोलते होंगे तो मेडिसिन से ये पूरा आपके सेंटर को भर देते हम, हम बिचक गए, इतना इतना मेडिसिन हम क्या करेंगे, <laughs> यानी अपने पास तो कोई वो मेडिकल नहीं है क्योंकि वो। तो बोले सर आप इससे मेडिकल, मैंने उनसे ये पूछा कि इतनी मेडिसिन आप दे रहे हैं, ये मेडिसिन, तो बोले सर ये हम अगर नहीं देते हैं ना तो हमारी कंपनी में वापस चले जाती। लेकिन बोले सर यहाँ से अपने muslim एम आर थे, यहाँ से बोले इतना अच्छा काम हो रहा है तो क्यों ना अपने पेशेंट्स के लिए इसको इस्तेमाल हो। ऑफिशियल हम लोग मेडिसिन वहाँ से नहीं दे सकते थे, उसके लिए हमने एक टेक्निक यूज़ किया कि जितने हमारे इम्पेनल्ड डॉक्टर्स हैं और जो जनरल फिजिशियंस है, यानी जो जीपी होते हैं, B O M S, B M S, उन लोगों को हमने वो मेडिसिन दे दिया और वो मेडिसिन जो है तो फिर वहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हुई। और कोकण रिलीफ के अंदर भी हमने मेडिसिन भिजवाया था। इसी तरह कैटरेक्ट के ऑपरेशन है गवर्नमेंट स्कीम्स के अंदर, जैसे मैंने आपसे कहा, ये पच्चीस जो ऑपरेशन मैं आपको बोल रहा हूँ ना, वो एक ही अटेम्प्ट के है। उस जब ही मैंने रिपोर्ट बनाया था, ये सब मिला के तिहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार रुपये लोगों का सेव हो गया। हमने कुछ नहीं लगाया, सिर्फ एक सिस्टम को डिज़ाइन किया, एक सिस्टम को डिज़ाइन किया, शहर में इस बात को फैला दिया कि जो भी ज़रूरतमंद पेशेंट है, लेकिन उससे पहले वर्कआउट किया हमने, हॉस्पिटल्स को इम्पेनल करना, डॉक्टर से बात करना। जब ये, और चूँकि हम डॉक्टर हमारी टीम में भी है तो उस हमारे लिए आसान भी हुआ वो। तो जो एन जी ओज इस काम को करना चाहती है वो जो है तो मुझसे कॉन्टेक्ट करें। मेडिकल रिलीफ सेंटर के ज़रिए से बहुत सारे काम हो सकते हैं, इतने सारे काम हो सकते हैं मेडिकल रिलीफ सेंटर के ज़रिए से। जैसे मैंने आपको कहा मेडिकल इक्विपमेंट्स, आप आपके शहर में एक अपील कीजिए, आप ये अपील कीजिए आपके शहर में कि जिन लोगों के वहाँ पर लोगों की डेथ हो जा रही है, किसी के वहाँ पर बेड बेड रहता ना, बेड जो अच्छे घर के जो लोग रहते हैं तो वो घर पर बाकायदा अट्ठारह हज़ार रुपये का वो हॉस्पिटल का बेड आता है जो फोल्डिंग वाला होता है। तो भाई मैंने लाया था, वालिद साहब का इंतकाल हो गया, अब आप कुछ मत करो, हमारे सेंटर पर ला के दे दो। एयर बेड है, किसी का काम हो गया, ज़रूरत नहीं है, हमारे सेंटर पे ला के दे दो। व्हील चेयर है, हमारे सेंटर पे ला के दे दो। इसी तरीके से जो है तो आप अगर एक अपील कर दे और आपका मेडिकल रिलीफ सेंटर आपके शहर में चल जाए तो आपके पास फिर मेडिकल इक्विपमेंट्स भी आएंगे। मेडिकल इक्विपमेंट्स ये जो रहेंगे ये भी थाउजेंड्स ऑफ रुपीज़ के रहेंगे, जो आप जो है तो वही लोगों की मदद जो मैंने लोगों से कहा हुआ, तो ये भी एक वहाँ से काम होगा। मुख्तलिफ़ किस्म के जो है तो कैंप्स है वो वहाँ पर आप अरेंज कर सकते हैं। सेटअप इसके लिए कुछ नहीं चाहिए आपको, एक जो है तो ऑफिस चाहिए, दस बाय दस से ऊपर आप कितना भी बड़ा ऑफिस जो है तो उसका रख सकते हैं। वहीं जो ये हमारा जो बार बार कॉन्फ्रेंस में चल रहा है, M D C M D C M D C शुरू करना है, एम डी सी शुरू करना है, उसी के अंदर आप जो है तो एम डी सी शुरू कर दो। ये देखिए ना, हमारे सेंटर पे जो है तो उसी में एमडीसी चलता है, उसी में एमआरसी चलता है, उसी में रोटी बैंक चलता है, उसी में कपड़ा बैंक चलता है। सारी चीज़ें एक ही जगह से चलती है, असेट की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। एमडीसी में भी तो कंप्यूटर रिक्वायर्ड है, इसमें तो कंप्यूटर भी रिक्वायर्ड नहीं है।
बस ये है कि आपका एक पैरामेडिकल स्टाफ, जैसे इसमें क्या है, मेडिकल के अंदर जो रेफरिंग का मामला है तो वो जो रेफर हमारा वहाँ का कोऑर्डिनेटर कर रहा है वो वहाँ पर होना चाहिए। एक बंदा आपको अपॉइंट करना पड़ेगा, या फिर अगर आप में से कोई वॉलंटरी खिदमत करने के लिए तैयार है, हमारे डॉक्टर साहब है, आपको लगे मेरे दोस्त डॉक्टर मुजाहिद साहब, वो सुबह दो घंटे शाम में दो घंटे मेडिकल रिलीफ सेंटर पे देते हैं। उनका काम एक ही होता है, वो हमारा दवाखाना बन गया एक तरीके से, ज़रूरतमंद लोगों का दवाखाना, जहाँ से पैसे जेब से खर्चा नहीं किए जाएंगे, लेकिन लोगों की अल्हम्दुलिल्लाह लाखों की मदद करवा के दी जाएगी। तो आपको जो है तो एक वैसा ये लगेगा और आपको रेफर लेटर वहाँ से शेयर कर देना है। तो ये इस तरीके से अगर मेडिकल रिलीफ सेंटर जगह जगह कायम हो जाए, और जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि तिहत्तर लाख इकहत्तर हज़ार रुपये ये एक सेंटर से जब छः महीने में बच सकते हैं, तो तकरीबन वन पॉइंट फाइव सी आर एक साल का, बल्कि हमारा बजट तो अभी ज़्यादा जा रहा है, अभी काम बढ़ गए हैं, और दो सी आर सिर्फ ये वो मैं मतलब बार बार मैं फोकस क्या कर रहा हूँ आपको, कोई भी किस्म का डोनेशन जेब से नहीं है इसके अंदर, ये ओनली सेविंग है, सेविंग, ये सेविंग है। एक सेंटर अगर एक साल में हमारी कम्युनिटी का दो सी आर सेव कर सकता है, अगर ऐसे सेंटर्स शहर में तीन चार जगह खुल जाए, शहर में तो ज़्यादा करके मतलब बड़ा डिस्ट्रिक्ट बड़ा प्लेस रहेगा तो क्योंकि हॉस्पिटल सेम रहेंगे तो एक ही जगह रहेगा, लेकिन तालुका पे भी आप खोल सकते हैं उसको, तालुका लेवल पे खोलिए, डिस्ट्रिक्ट पे खोलिए। अगर ये सेंटर्स पूरे महाराष्ट्र में खुल जाए तो करोड़ ऑफ रुपीस जो कम्युनिटी का सही गाइडेंस प्रॉपर तरीके से पेशेंट्स को ट्रीट नहीं करने की वजह से और प्रॉपर गाइडेंस की वजह से जो है तो जो एक्सेसिव लॉस हो रहा है वो जो है तो करोड़ ऑफ रुपीस इसके ज़रिए से सेव हो सकता है। तो ये मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग जो है तो आपके अपने इलाकों में इस काम को शुरू करें। मैं कुछ पिक्चर्स यहाँ पे शो करना चाहूँगा। ये देखिए हमारे ये मेडिकल रिलीफ सेंटर है, ये डॉक्टर साहब हमारे बैठे हैं। इस तरीके से पेशेंट्स का आना जाना सुबह शाम शुरू रहता है। अलग अलग कैंप्स भी जो है तो वहीं पे अरेंज होते हैं। फ्लड आया था उस टाइम पे हमने सर्वे किया था। अब ये जो दूसरी जो चीज़ें हैं, राशन की डिस्ट्रीब्यूशन, क्लॉथ डिस्ट्रीब्यूशन, रोटी बैंक, ये सारा हमारा एक खिदमत सेंटर जो ये बन गया है, वहीं से ये अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे काम चलते हैं। अभी कुछ दिन पहले हमारे वहाँ के जो अभी दिल्ली से नए आए हैं कलेक्टर मैडम, तो बोले ये रोटी बैंक का मैंने नाम सुनी हूँ, मुझे इसको देखना है। कलेक्टर मैडम, ज़िला परिषद सीईओ और हमारे आरडीसी तीनों भी जो है तो हमारे सेंटर पर आकर गए हैं। उसको पूरी तरीके से मैडम ने पूछा ये इतने सारे काम एक सेंटर से कैसे हो रहे हैं। ये मैडम आए थे, उसकी कुछ पिक्स है। इस तरीके से जो है तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फाउंडेशन का काम चलता है। मेरी गुजारिश है आप सब लोगों से कि आप लोग मेडिकल के सेक्टर के अंदर ये एक छोटी सी मैंने रोशनी डाला हूँ कि किस तरह लोगों के lakhs of rupees, crore of rupees को सेव किया जाए।
इसके साथ में चैरिटेबल ओपीडी आप शुरू कर सकते हैं, मोहल्ला क्लिनिक आप शुरू कर सकते हैं। सीएसआर के अंदर मेडिकल डिपार्टमेंट भी एलिजिबल है। अगर कोई सीएसआर की फंडिंग वगैरह किसी को मिलती है तो आप प्रोजेक्ट बनाइए। मैंने भी अभी एक डायग्नोस्टिक सेंटर का प्रोजेक्ट बनाया हूँ, एक पैथोलॉजिकल सेंटर का प्रोजेक्ट बनाया हूँ, उस प्रोजेक्ट को पुटअप कीजिए। और मेडिकल के अंदर जितनी भी, मैंने शायद बात कल्याण में भी कहा था कि ये दुआओं का सीएसआर है, इसमें बहुत लोगों की दुआएं मिलती है। इसलिए जो है तो हमको इस काम को, कोई भी एनजीओ, मैं वही बार बार बोल रहा हूँ कि ये मैं उन एनजीओ के लिए बात करना चाहता हूँ जो एनजीओ अपने इलाके में जाके काम शुरू करना चाहती है। तो आप ये छोटा मोटा काम है, कोई हाई फाई काम नहीं है, इसीलिए कोई बहुत बड़े डॉक्यूमेंटेशन की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत लंबा चौड़ा काम भी नहीं है, लेकिन आप लोग जो है तो इस काम को कर सकते हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला कई सुनी बातों से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और आखिर में फिर से MMNF का शुक्रिया। और मैं हमेशा जो है तो हमारे ज़ाकिर भाई के लिए दुआ करवाता हूँ, चूँकि हर जगह नए लोग होते हैं। ये MMNF का काम जो है ये महाराष्ट्र लेवल में बहुत ज़ोर और शोर के साथ में सही डायरेक्शन में जो है तो चल रहा है। इसके लिए आप दुआ करें कि अल्लाह ताला ये हमारा जो पूरा फोरम बना है इसकी नज़र बद से हिफाजत फरमाए, ज़ाकिर भाई की नज़र बद से हिफाजत फरमाए। जब काम बड़े लेवल पर होता है तो लोगों की नज़रें जो है तो नज़र शर इसके ऊपर ज़्यादा होती है। और जो एन जी ओज़, छोटी छोटी एन जी ओ इस फोरम से जुड़ना चाहती है, देखिए आपको एम डी सी कहाँ से मिला, ये पोर्टल इतना बड़ा बना दिए है, ये कहाँ से मिला, ये इतनी इंफॉर्मेशन जो मिल रही है, तो ये सारी चीज़ें आपको जो है तो ये जब MMNF से मिल रही है तो संजीदगी के साथ में हम लोग जो है तो MMNF से जुड़े और MMNF की हर दावत पर जो है तो लब्बैक कहें और हमको सिर्फ काम अल्लाह के लिए करना है, इस बात को जहन में रखें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बने। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।